लेफ्टोवर डोसा बेटल से मैंने बनाया है यह चीजी और क्रीमी डोसा इसमें मैंने बहुत सारी वेजेजेबल्स एड़ की हैं यह बहुत टेस्टी डोसा बनता है आज की वीडियो में मैं दो तरह की डोसे की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी कई बार हमारे घर में डोसे का बेटल जो है बढ़ चाता है बढ़ फिर से उसे कोई खाना नहीं चाता है सेम फिलिंग के साथ, तो आज हम हमारे डोसे को देंगे एक इंटरस्टिंग सार्ट्विस्ट एक दोसा मैंने ये cheesy vegetables के साथ बनाया है और तूसरा मैंने ये noodles दोसा बनाया है जो कि बच्चों को बहुत अच्छा लगता है प्रिंग रोल्स के जगा ये एक healthy option है अगर आप बच्चों को जादा प्यादा नहीं के लाना चाहते हैं तो ये ज़रूर फ्राइट कीजिए सबसे पहले मैं दोसे का बेटर दोंगी जो कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी बताया था जिसमें मैंने मसाला डोसा बनाया था ये मैंने बेटर चापां सिन पहले दीफ्रीज कर दिया था और आज मैंने इसे निकाल कर इसे बिलकुल मैंने नॉर्मल टेम्रेचर पर क जब ये बिल्कुल दुमाच होने लग जाएगा तब मैं इसमें पानी का चीटा और इसकी फ्लेम लो करनूंगे हमारा डोसा चिपके नहीं उसके लिए मैं ये अनियन को हाफ कट करके इस पे अच्छे से रब कर रही हूं अगर आपके डोसे चिपकते हैं तो आपके ट्रिक ट्राइ कीजिए आपके डोसे तबे पर नहीं चिपकेंगे अब मैं दोसे को spread कर लूँगी तवे के उपर इस वक्त flame मैंने बिल्कुल low कर दी है आप बिल्कुल flame को low रखे नहीं तो जब तक हम अपने इसके उपर filling लगाएंगे ये डोसा नीचे से जल जाएगा इसलिए make sure कि आपकी gas की flame low होनी चाहिए बिल्कुल भी temperature high नहीं होना चाहिए आपके तवे का इसे मैं 30 seconds तद कुक करूँगी और इसके बाद मैं एक बड़ा चमच इसमें बटर एड़ कर रही हूँ कुछ में वेज़िटेवल्स जो मैंने रफली चॉप किये हैं वो मैं इसमें आड़ करूँगी कुछ कैप्सिकम अनियन कैरेट्स लिए है मैंने और कुछ स्वीट कॉन को मैंने बॉयल कर लिया था आप चाहिए जो मजी इसमें वेज़िटेबल्स एड़ कर सकते हैं अपनी पसंद की अब मैं इसमें एक ती स्पून पाक्ता सॉस आज कर रही हैं और ये वाइट सॉस है जो कि मैंने घर में ही बनाई है ये नर्मल वाइट सॉस ही हम पाक्ता के लिए बनाते हैं उससे थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी की है इसमें मैं एक पिंच सॉल एड़ सॉल्ट एड़ करूंगी थोड़ी सी ब्लैक प्रेपर एड़ कर रही हूं मैं और अब मैं इस पूरी सॉस को सारी वेजेटेबल के साथ अच्छे से मिक्स कर दूंगी इसे बहुत लाइट हैं से मिक्स करें नहीं तो हमारा निचे से डोसा तूट जाएगा आप चाहें तो इस और इसे मैं थोड़ा सा हेल्दी साइट पर रखोंगी इसे अच्छे से मिक्स करके मैं इस पूरी फिलिंग को सेंटर में ले आउंगी डोसा के आप ज्यान रखिए कि इस वक्त हमारी गैस की फ्लेम बिल्कुल लो है तब हमारा दोसा बिल्कुल भी जल नहीं रहा है यह बि पर पिलिंग है बस वही पर लेट रखे इससे हमारी वाइट आप के अंदर जो चीज है वह अच्छे से मैल्क हो जाएगा एक मिल्ट इस तरह से पकाऊंगी और उसके बाद जब लेट हटाएंगे तो यह देखे बिल्कुल चीज जो है मैल्क हो चुका है यह बिल्कुल एक हेल्डी पीजा की तरह दिख रहा है एक तर्ण चीजी पीजा और मुझे स्पाइसी परसंट है इसके उपर मैं डाल रही हूं बहुत सारे चिली फ्लेक्स इस वक भी गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल लो रखा है और कभी कभी चीज खाना तो बनता ही है इसलिए मैंने लिया है यह प्रोसेस चीज का एक क्यूब यह अमुल चीज का क्यूब है इसे मैं बस हाफ ग्रेट कर रही हूं और आदे मिनट में यह चीज बिल्कुल मेल्ट ह जाएगा और इसके उपर मैंने डाला है औरेगेनो बस इस वक्त आप अपनी गैस की फ्लेम को मीडियम कर दें क्योंकि जब हमारा डोसा पक जाता है तो यह अपने आप ही तवे को छोड़ देता है और यह अच्छा सा ब्राउन कलर भी ले लेगा यह देखिए डोसे ने तवा बिलकुल छोड़ दिया है इसे मैं बहुत ही धीरे से पोल कर दूंगी और इसे सर्ब कर दूंगी यह चीजी डोसा बहुत ही टेसी बनता है फ्रेंड्स आप एक बार इसे जरूर ट्राइ कीजे और अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो पानी चड़क कर नॉर्मल टेंपरेचर पर ले आऊंगी इसे क्लीन करके गैस की फ्लेम को बिलकुल लो कर दूंगी और उसके बाद इसके उपर मैं डोसे का वेटर स्प्रेड करूंगी अगर आप देखना चाहते हैं यह डोसा वेटर मैंने कैसे बनाया तो आप मेरा पिछ चमच इसमें बटर आड़ करेक किया है एक टीस्पून पास्ता सॉस आड़ की है हाफ टीस्पून शेजवन सॉस की है और एक चमच केचप आड़ किया है पहले मैं इन सभी सॉसेस को मिक्स कर लूंगी अच्छे से और उसके बाद इसमें वेजिटेबल्स आड़ करूंगी कनी जिने मैंने रफली चॉप कर लिया है कुछ एंनयन, कैप्सिकम और कैरेट को मैंने ख्रेक कर लिया है इने सारी सॉसेस के साथ अच्छे से मिक्स करूंगी बहुत लाइट हैंड से मिक्स करूंगी ताकि नीचे से हमारा दोसा आ वा तूटे न और गैस की फ्लेम बहुत ही क्रिस्प बनता है इसके उपर मैं एक पिंच ब्लैक पैपर एड़ कर रही हूँ थोड़ा सा सॉल्ट एड़ करूंगी क्योंकि हमारी सॉसिस में अल्यडी काफी नमंग होता है अब मैं इसमें मैगी एड़ कर रही हूँ इसे मैंने नॉर्मली बॉयल कर लिया था लेकिन मेरे बच्चों को मैगी बहुत पसंद है इसलिए मैं मैगी एड़ कर रही हूँ बच्चों को स्प्रिंग रोल्स भी बहुत पसंद आते हैं बट ये स्प्रिंग रोल से थोड़ा हल्दी ऑप्शन है इसे मैं अच्छे से सारी सॉसिस के साथ मिक्स कर लूंगी आप मैं देख सकते हैं मेरा डोसा नीचे से हलका हलका ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है लेकिन मेरी गैस की फ्लेम अभी भी लो है इसे अच्छे से मिक्स दूंगी मैं और इसके बाद इसे पूरे डोसे पर अच्छे से स्प्रेड कर लूंगी इवनली स्प्रेड कर दूंगी पूरे डोसे के उपर यह देखिए बिल्कुल मैंने इवनली स्प्रेड कर लिया है और इसके बाद मैं डालूंगी बच्छों का फेवरेट चीज और इसे काफी जेनरेसली मैं डालूंगी मैं प्रोसेस चीज यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी चीज यूज़ कर सकते हैं अब मैं फ्लेम को मीडियम कर दूँगी और इसे चीज के मेल्ट होने तक पका लूँगी ताकि हमारा डोसा भी जो है तवे को छोड़ दे और नीचे से एक दम ब्राउन हो जाए, क्रिस्प हो जाए ये देखिए ये डोसा विल्कुल तवा छोड़ चुका है ये इजी ली तवे से अलग हो रहा है और नीचे से विल्कुल ब्राउन हो चुका है अब मैं एक पीजा कटर की हेल्प से इसे तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगी ताकि हम इसे स्प्रिंग रोल्स की शेप में फोल्ड कर सके देखिए बिल्कुल इसी तरीके से और अब मैं इन्हें थोड़ा सा थंडा होने पर ताकि मैं इसे इजीली टच कर सकूं और फोल्ड कर दूंगी यह देखिए देखने में बिल्कुल भी इसको कोई नहीं कह सकता कि यह स्प्रिंग रोल है यह यह डोसा रोल है यह खाने में बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए वैल बटन बर भी क्लिक कीजिए ताकि आप मेरी आने वाले रेसिपी इसको मिस ना कर पाएं तो मैं चलती हूँ और आपसे मिलती हूँ अपनी अगली रेसिपी में तिल देन टेक केर बबाई